हेलो नमस्कार and welcome to Curiously Education. दोस्तों आज 25 December 2023 है। Merry Christmas to all my dear friends. आज हमारे टेबल पर हैं पांच इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, राइट। तो सबसे पहले we are going to talk about this one, Macron at Republic Day. समझ गए ना आप इसका मेन मतलब क्या है, मींस पता चल गया होगा इंडिया और ये फ्रांस का फ्लैग भी आपको बैकग्राउंड में दिख रहा है, तो वो यहाँ पर भारत की यात्रा पर आने वाले हैं ऑन our Republic Day. हमारे स्पेशल गेस्ट रहने वाले हैं फ्रांस के president. Supreme Court shows the way, तो केस डिस्पोजल रेट जो है वो काफी ज्यादा इंप्रूव हुआ है इस साल। Then we have very important topic, Colombo security conclave. कब इसकी शुरुआत हुई, क्यों इसकी शुरुआत हुई, क्यों ये भारत के लिए इंपॉर्टेंट है, दूसरे कौन कौन से देश हैं। We are going to talk about all this things in this particular topic. Another opportunity, ये रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के बारे में अभी दो दिन पहले हमने बात की थी। अब सरकार ने, स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया है, एक अच्छा डिसीजन लिया है। And then we have securing नया कश्मीर, तो ये कस्टोडियल डेथ जो हुई है तो इस पर एक इंपार्शियल इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, इस चीज को लेकर यह आर्टिकल है। लेकिन as you know every single day we start our discussion with a positive quote. Porter Gale का कोट है, your network is your net worth. Your network, not your Jio का नेटवर्क या फिर वोडाफोन का नेटवर्क, इसकी बात नहीं हो रही, as you know it very well, right. Network का मतलब है आपका जो सोशल कनेक्शन है, या फिर I would say आपके जो सोशल रिलेशंस हैं, राइट, जो ह्यूमन रिलेशंस हैं, this is your net worth to be honest. पता है क्यों दोस्तों? जो लोग दूसरे लोगों के साथ लॉजिकली कुछ स्वार्थ से कोई ऐसी चीज है कि भाई उनको वो चीज उनसे चाहिए या फिर उनके साथ बिजनेस करके और पैसे कमाने हैं, whatever it is, you will find this thing कि जब आप बहुत pure, I am not saying कि लॉजिक का इस्तेमाल ही ना करें, लॉजिक जो है it is very very important as well, वो डिसीजंस लेने में और बहुत सारी चीजों में लॉजिक जो है वो plays a very important role. लेकिन जब दो लोगों के बीच में कोर्डियल रिलेशन हो जाते हैं, when I say cordial I mean to say कि आपके थोड़े मींस एक इमोशनल टच भी रहता है। आप देखेंगे कि this is the reason कि लोग जब बिजनेस करने के लिए बैठते हैं तो it's not like कि भाई सबको पता है कि टाइम is money, सबको कहीं पर जाना है, सबके कुछ कुछ शेड्यूल्स होते हैं, लेकिन बहुत सारी चीजों के बारे में बातचीत होती है कि क्या चल रहा है, how is your life, परिवार में कौन कौन है, अच्छा छुट्टियों के लिए वहां पर गए थे, ये अच्छा वाह वाह great, this that all that. ये सारी बातें पता है क्यों होती है? क्योंकि ये सारी बातें जो हैं वो बेस बनती हैं। इमोशन के बेस पर आप फिर प्रैक्टिकल डिस्कशंस करते हैं। आप डायरेक्टली प्रैक्टिकल डिस्कशंस करने लगेंगे तो it will be very boring, it will be very dangerous. तो this is the reason कि लोग, वी आर सोशल एनिमल, याद रखिए। तो सोसाइटी में और सोशल एनिमल जो है तो इसके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आप लोगों के साथ कैसे डील करते हैं, लोगों के साथ कैसे बिहेव करते हैं, ये चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। इसमें हमें अपने आप को और ज़्यादा रिफाइन करना चाहिए, क्योंकि यही हमारी रियल में नेटवर्थ है। Right now dear friends, let's talk about this one. Macron at Republic Day, confirmation signifies strong India France ties. France की तरफ से ये कंफर्मेशन आया है कि जी हां, मैक्रॉन साहब जो हैं वो भारत का जो आने वाला रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन है तो उसमें चीफ गेस्ट बनने के लिए यस ही इज अवेलेबल. तो ये कंफर्मेशन जो आया है फ्रांस की तरफ से, दैट इंडिकेट, दैट सिग्निफाइज कि इंडिया और फ्रांस के बीच में एक बहुत ही अच्छे रिलेशंस है। पहले जो बाइडन को बुलाने वाले थे, लेकिन जो बाइडन साहब की ऑफिस में से अनअवेलेबिलिटी आई कि वो अवेलेबल नहीं है फॉर व्हाटएवर रीजन। ऐसा नहीं है कि वो भारत को रिस्पेक्ट नहीं करते, ऐसा नहीं है कि भारत के प्रति उनका लगाव नहीं है, लेकिन फिर ही इज नॉट अवेलेबल, उनके लिए कोई और चीज जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी। तो ये जानने के बावजूद भी, मीन्स ये होता ही है, इट्स नॉट, इसमें कोई ऐसा इंसल्ट नहीं माना जाता। अच्छा उनको गेस्ट नहीं बुलाया तो अब मुझे बुला रहे हो, वो नहीं आ रहे इसलिए मुझे बुला रहे हो, जनरली हमें यही लगता है। लेकिन डिप्लोमेसी में ऐसा नहीं होता है। डिप्लोमेसी में आप अपना जो एक ईगो लेवल होता है उसको साइड में रखकर आप देश के बारे में सोचते हो कि भाई अगर मैं देश का इतना बड़ा लीडर हूं और चलो भाई मुझे फर्स्ट ऑप्शन में नहीं था, लेकिन अगर मैं सेकंड ऑप्शन हूं तो मेरे देश के लिए तो मैं फर्स्ट ऑप्शन हूं ना, मेरे देश का बिजनेस बढ़ेगा, मेरे देश का फायदा होगा, ये वो एक्सेट्रा, तो मैं जाऊंगा। तो इस प्रकार से डिसीजंस जो हैं वो लिए जाते हैं when it comes to diplomatic world. So यहां पर ये जो फ्रांस है उसने इस चीज को एक्सेप्ट किया, अपना इनविटेशन जो है इसको एक्सेप्ट किया। तो ये स्ट्रेटेजिक रिलेशंस, डिप्लोमेटिक रिलेशंस और बायलैटरल एंगेजमेंट के लिए भी एक बहुत बड़ा मौका है, you all know, right. Now dear friends, July 2023 में जो बेस्टिल डे रहता है, बेस्टिल डे की परेड जो रहती है, ये रहती है फोर्टीन्थ जुलाई को, राइट। मुझे ये इसलिए याद है क्योंकि मेरा बर्थडे भी फोर्टीन जुलाई को, दैट्स वाई। तो फोर्टीन जुलाई को हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब जो है वो guest of honour in France, और फ्रांस में मोदी साहब को वहां का एक अवार्ड दिया गया है, राइट, वहां का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिया गया है। क्या नाम है उसका बताइए कमेंट सेक्शन में, ये आपका पहला प्रश्न है। तो ये सिक्स्थ टाइम ऐसा होगा कि हमारे देश के ये रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन पर फ्रांस के लीडर जो है वो यहां पर आते हैं। 1998 में दोनों देशों के बीच में स्ट्रेटेजिक, सॉरी ये डिप्लोमेटिक रिलेशंस जो है उनको एलिवेट किया गया 1998 में, और ये स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बन गई। डिप्लोमेटिक रिलेशंस तो बहुत पुराने हैं, एक शेयर्ड हिस्ट्री भी है, आज भी पुडुचेरी का कनेक्शन है, राइट, फ्रेंच की कॉलोनीज भी यहां पर थी, तो बहुत पुरानी हिस्ट्री है भारत और फ्रांस की। लेकिन डिप्लोमेटिक रिलेशंस जो हैं उनको 1998 में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप पर एलिवेट किया गया। तब से बहुत अच्छे एंगेजमेंट दोनों के बीच में हुए हैं, और 1998 में ये चीज हुई थी, तो ये साल जो है ना, this year marks the twenty fifth anniversary of this strategic partnership. और फ्रांस जो है वो यूरोप में भारत का सबसे अच्छा मित्र देश है, एक बहुत ही रिलायबल और ऑल वेदर फ्रेंड अगर हम किसी को कह सकते हैं तो that is of course France, right. और फ्रांस के साथ हमारे ऐसा रिलेशन है, देखिए फ्रांस की हिस्ट्री आप देखेंगे, फ्रेंच रेवोल्यूशन और ये सारी चीजें आपने पढ़ी होगी, तो नेशनलिज्म, राइट, जो राष्ट्रवाद कहते हैं, फिर फ्रीडम की बात जब आती है तो ये सारी चीजें जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच हैं, तो ये सारी चीजें फ्रेंच रेवोल्यूशन का पार्ट रही है और उसकी एक पॉजिटिव इंपैक्ट हमारे देश पर भी हमें देखने को मिली, क्विट इंडिया मूवमेंट और not just sorry quit India movement but in general अगर आप इंडिया का जो इंडिपेंडेंस स्ट्रगल है तो उसमें फ्रेंच रेवोल्यूशन का एक इन्फ्लुएंस जो है वो रहा है, राइट। तो दोनों देश जो हैं वो सॉवरेनिटी यानी कि संप्रभुत्ता और इसी के साथ साथ स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी में भी विश्वास रखते हैं। स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी का मतलब ये रहता है कि देखिए बहुत ही सिंपल एग्जांपल दूं कि यूएसए और रशिया एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं, राइट। और अब एक लंबे समय से हम रशिया से बहुत सारा डिफेंस का जो प्रोडक्ट्स हैं, गुड्स हैं, वो खरीद रहे हैं। अब हम यूएसए से बहुत बड़ी क्वांटिटी में चीजें जो है वो खरीद रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम रशिया की टीम को छोड़कर यूएसए की टीम में चले गए। उनकी अलग अलग, उनकी दो टीम्स में अलग अलग प्लेयर हो सकते हैं, लेकिन हम किसी भी टीम का पार्ट नहीं है। This is called strategic autonomy. हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमें जो सही लगेगा उस समय पर उस पर्टिकुलर चीज पर हम यूएसए का साथ देंगे और रशिया का विरोध ना भी करें और यूएसए का साथ दें। कुछ चीजों में ऐसा भी हो सकता है कि हम रशिया का साथ दें और यूएसए का विरोध ना करें। कुछ चीजों में ऐसा भी हो सकता है कि दोनों का हम विरोध करें। कुछ में ऐसा हो सकता है कि एक का विरोध करें एक का साथ दे, या फिर एक का विरोध करें और एक का साथ ना दे। तो ये सारे ऑप्शंस जो है वो खुले रखेंगे अपने पास। That is called strategic autonomy. हम किसी के पपेट कंट्री नहीं है, किसी के वसाल स्टेट नहीं है कि कोई हमें आकर कहे और वो चीज हम करें। हम एक सॉवरेन नेशन है। दोनों देशों के बीच में डिफेंस को सेक्टर जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भारत आत्मनिर्भरता की तरफ आगे बढ़ रहा है, इसी के साथ साथ भारत जो है वो अपनी जो मिलिट्री ट्रेड पार्टनरशिप है उसको भी डाइवर्स कर रहा है, राइट। सिर्फ रशिया पर नहीं, रशिया से भी सामान खरीदिए, यूएसए से भी सामान खरीदिए, फ्रांस से माल खरीदिए, जापान से खरीदिए, तो अलग अलग देशों से हम डिफेंस, इसराइल है ऑफकोर्स, राइट, तो अलग अलग देशों से हम अलग अलग चीजें जो है वो मंगवा रहे हैं बेस्ड ऑन आवर नेसेसिटी, और जहां पर हमें बेस्ट डील मिलती है वी आर डूइंग दैट. और रफाल फाइटर जेट्स के बारे में आप बहुत सारी चीजें जानते हैं तो मैं उसकी और ज्यादा डिटेल्स में नहीं जाना चाहूंगा, राइट। जुलाई में 26 और रफाल्स को अप्रूव किया गया। तीन स्कॉर्पियन सबमरीन्स जो हैं इनको फ्रांस और स्पेन की मदद से इसको डेवलप किया जा रहा है, तो इस पर भी एक ग्रीन सिग्नल जो है वो भारत सरकार ने दे दिया। और इसके साथ बहुत सारे ऐसे मिलिट्री हार्डवेयर के प्रोजेक्ट्स हैं जो को प्रोडक्शन, को डेवलपमेंट, को डिजाइन जो है वो इंडिया और फ्रांस मिलकर कर रहे हैं। दोनों देशों के बीच में जो बायलैटरल टॉक्स हैं तो उसके की पिलर्स आपकी स्क्रीन पर हैं: space, climate change, security, civil nuclear technology, resilient supply chain, right. And as you can see on your screen, ये रहा फ्रांस का मैप। तो यहां पर देखिए पेरिस इसका कैपिटल है, राइट। यहां पर है Strait of Dover, English Channel यहां पर है, Atlantic Sea, Bay of Biscay, Mediterranean यहां पर है। फिर आपने ये सारी चीजें सुनी होगी, राइट, ये नाम मोनाको नाम सुना होगा, फ्रेंच रिविएरा आपने सुना होगा, तो ये सारी चीजें जो है वो आपको यहाँ पर मेडिटेरेनियन में देखने को मिलती है, right. And what we got here, Italy, right. ऊपर से चलो स्टार्ट करते हैं, तो नॉर्थ से अगर स्टार्ट करें ट्वेल्व ओ क्लॉक तो यू हैव बेल्जियम, बेल्जियम के बाद लक्समबर्ग की एक बॉर्डर है, फिर जर्मनी की एक लंबी बॉर्डर शेयर करता है, स्विट्जरलैंड की बॉर्डर यहाँ पर है, इटली, एंड देन यहाँ पर एक छोटा सा देश है एंडोरा, एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं Spain. Andorra you can see I hope, right. मैं चलो कलर जो है वो चेंज कर लेता हूँ, तो स्टार्ट अगेन। बेल्जियम, लक्समबर्ग, यहाँ पर आप देख सकते हैं दिस इज जर्मनी, फिर ये Switzerland, Italy, Italiano, and then you have Andorra, और यहाँ पर है स्पेन, ये बे ऑफ बिस्के, English Channel, Strait of Dover, Mediterranean Sea here, right. ये रहा पेरिस। फिर जो नदियां हैं तो इनके नाम आप थोड़ा आप जूम करके देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये रहा France, okay. So right, so that's basically everything as far as this particular topic is concerned. अब हम बात करते हैं इस टॉपिक के बारे में। Supreme Court shows the way, case disposal rate has improved this year, अच्छी बात है। Chief Justice of India, again मैं कलर जो है वो चेंज कर लेता हूं, तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है हमारे डीवाई चंद्रचूड़ साहब, तो वो नवंबर 2021 से सीजेआई की पोस्ट पर आए और तब से लेकर आज तक उन्होंने बहुत सारे इनिशिएटिव्स उठाए हैं जस्टिस डिलीवरी सिस्टम को और ज्यादा रोबस्ट बनाने के लिए और ज्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए। बहुत सारे रिफॉर्म्स जो हैं वो उन्होंने किए। And as we all know, justice delayed is justice denied. अगर आपको न्याय आज कुछ हुआ और 25 सालों के बाद मिलेगा या फिर 100 सालों के बाद मिलेगा तो उस न्याय का आप करेंगे क्या? तो justice delayed is justice denied, कि अगर डिले हुआ है जस्टिस तो उसका मतलब यह है कि आपको जस्टिस मिला ही नहीं है। अब 2023 में सुप्रीम कोर्ट ने 52,191 केसेस को डिस्पोज कर दिया, खत्म कर दिया, राइट, टिल फिफ्टींथ दिसंबर का यह आंकड़ा है। और 2022 में 39,800 केसेस जो है वो डिसाइड किए गए थे। तो यहां पर देखिए 39,800 से 52,191, तो ये 33% का एक उछाल जो है वो देखने को मिला, which is a good number of course, which is a good progress. 2017 में integrated case management information system को लॉन्च किया गया, तब से लेकर आज तक ये सबसे बड़ा आंकड़ा जो है वो हमें देखने को मिल रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने टेक्नोलॉजी का काफी सही इस्तेमाल किया है और जो पर्सनल लिबर्टी है उसको भी काफी ज्यादा प्राइमेसी, उस प्राइमेसी का मतलब होता है कि उसको काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया है, उस पर काफी ज्यादा वजन डाला गया है। तो bail, habeas corpus, eviction, demolition, ये सारी चीजें जो होती है, इस प्रकार की जो मैटर्स होती है तो उनको उसी दिन लिस्ट किया जाता है और उसी दिन इमीडिएटली उसको सॉर्ट आउट करने की पूरी कोशिश जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने की है। कुछ स्पेशलाइज्ड बेंचेस जो है वो पहले से ही डिसाइड की गई थी कि ये कुछ जजेस इस प्रकार के केसेस हैंडल करेंगे एंड थिंग्स लाइक दैट। तो इसकी वजह से जो टिपिकल केसेस रहते हैं तो उनको काफी इफेक्टिव तरीके से स्ट्रीमलाइन करके इनको सॉर्ट आउट किया गया। तो यहां पर भी काफी एक अच्छी चीज जो है वो की है। Some other key litigant-friendly interventions included the setting up of a hybrid hearing system, an RTI portal, and the ESCR, that is electronic version of Supreme Court reports, which provides online access to thousands of judgments. ये कुछ ऐसी चीजें जो हैं लिटिगेंट फ्रेंडली इंटरवेंशंस किए गए, कुछ ऐसे स्टेप्स उठाए गए। तो hybrid hearing system, RTI portal और ये ESCR जो है electronic version of Supreme Court reports, SCR यानी कि सुप्रीम कोर्ट रिपोर्ट्स, तो इससे जो जजमेंट्स है वो आप ऑनलाइन जो है वो एक्सेस कर सकते हैं।
सुप्रीम कोर्ट जो है तो इसने national जुडिशियल डेटा ग्रिड जो है तो इसके साथ एक लिंकेज किया, तो इसके साथ रियल टाइम बेसिस पर जो केसेस हैं तो उनको ट्रेस किए जाते हैं और इसमें एक क्लैरिटी आती है, ट्रांसपेरेंसी आती है, ओपेसिटी जो होती है वो खत्म होती है, कम होती है। तो ये जो स्टेप्स उठाए हैं सुप्रीम कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट ने, तो ये स्टेप्स जो हैं वो लेट्स होप के हाई कोर्ट्स को भी मोटिवेट करें और हाई कोर्ट्स जो हैं हमारे देश की वो भी कुछ ये सुप्रीम कोर्ट की बुक में से सीखें, उन्होंने जो चीज़ की उनसे सीखें और इम्प्लीमेंट करें। लेट्स होप के ये चीज़ें जो हैं वो हमें हमारे राज्यों में भी इतने बड़े बड़े बदलाव जो है वो देखने को मिले। आपके लिए एक प्रश्न है, हमारे देश में कितनी हाई कोर्ट्स हैं? How many high courts are there in our country India? Right, ये प्रश्न है। Second question, answer comment section में देना है। Right, let's move on to the next one. The evolving role of the Colombo Security Conclave. All the members of uh, CSC, which are democracies, will continue to play their cards based on domestic and external benefits. जितने भी डेमोक्रेटिक देश, जितने भी देश जो हैं वो कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव के मेंबर्स हैं, तो वो क्या करेंगे, वो अपने अपने डोमेस्टिक पॉलिटिक्स को ध्यान में रखते हुए और एक्सटर्नल बेनिफिट्स को ध्यान में रखते हुए डिसीजंस लेंगे। तो ये क्या सही बात है? आई थिंक नो, इसमें थोड़ा ऊपर बिग पिक्चर देखने की जरूरत है। तो यहां पर क्या हुआ है, अर्ली दिसंबर की बात है, राइट। uh, हमारे जो सिक्योरिटी एडवाइजर है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जो बहुत ही फेमस है, I am sure you know so many things about him, is a James Bond of our country, Ajit Doval साहब जो हैं वो गए कोलंबो, और कोलंबो में जो कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव है उनको अटेंड किया, राइट। ये सिक्स्थ एनएसए की मीटिंग थी और ये मीटिंग जो है इसमें लास्ट ईयर क्या क्या चीजें हुई तो इन सारी चीजों का रिव्यू किया गया और इसके साथ 2024 का रोड मैप क्या होगा, क्या क्या चीजें हम करेंगे ताकि हम इंडियन ओशियन को सेफ, सिक्योर और स्टेबल रख सके, इन सारी चीजों को लेकर डिस्कशन हुई, राइट। तो देखिए ये कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव जो है ये किस चीज को लेकर है, ये इंडियन ओशियन को लेकर है, राइट। क्योंकि यहां पर मेंबर कंट्रीज को देखिए, एक तो ऑफकोर्स हमारा देश भारत है, फिर है Mauritius and you have Sri Lanka. Observer states की बात करें तो बांग्लादेश है और सेशल्स हैं, तो ये कुछ ऐसे सेशल्स और बांग्लादेश ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं। तो ये विल फाइंड कि ये सारे इंडियन ओशियन के लिटोरल स्टेट हैं, लिटोरल कंट्री यानी कि सटे हुए हैं इंडियन ओशियन के साथ। अब हिंद महासागर जो है, इंडियन ओशियन है, इसकी इमेज दिमाग में आपको पॉपअप हो रही है क्या? अभी मैं इंडियन ओशियन बोल रहा हूं या फिर आप अगर मैं कहूं कि याद कीजिए इंडियन ओशियन को, भारत का जो बॉटम टिप है उसको याद कीजिए, जहां पर केरला और तमिलनाडु मिलते हैं, कन्याकुमारी जहां पर है, याद आ रहा है, उसके बाजू में श्रीलंका, राइट। फिर मॉरिशस आपको कहां पर देखने को मिलेगा? मॉरिशस क्या एशिया में पड़ता है या फिर अफ्रीका में? अफ्रीका में पड़ता है। और जो मादागास्कर है उसके थोड़े नजदीक में आपको मॉरिशस देखने को मिलेगा। तो मादागास्कर जो है वो फिर साउथ अफ्रीका से उतना खास दूर नहीं है। याद आ रहा है कहां पर है मॉरिशस? तो मॉरिशस, फिर श्रीलंका तो हमने ऑलरेडी देखा, बांग्लादेश पता होगा आपको एग्जैक्टली कहां पर है। ये देश जो है उसके बारे में पता ना हो, सेशल्स, तो ये कहां पर है सेशल्स?
ढूंढिए इसको। मैं ये चीज़ें मीन्स you know के कितने सारे मैप्स मेरे पास ऑलरेडी हैं, डाउनलोड करके रखे हैं। It will take just few seconds कि दो तीन क्लिक्स किए और ये मैप जो है वो आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा। लेकिन I don't want to do that. I want you guys to find the map of Seychelles, और सेशल्स के बारे में मुझे कुछ चीजें आप बताएंगे। I want to learn from you कि व्हाट इज सेशल्स। एंड आप अच्छे हैं, आप मुझे पढ़ा सकते हैं, राइट? इट्स नॉट ले मैं ही सारी चीजें जानता हूं। I am also a student like you, मैं भी नई चीजें सीखता हूं। फर्क इतना है कि मैं चीज़ें सीख कर मुझे चीज़ों को शेयर करने का शौक है, मुझे मज़ा आता है वो चीज़ में, तो I do that, that's the only difference. वरना मैं भी आपकी तरह एक स्टूडेंट ही हूँ। I am also a curious person, मुझे भी नई चीज़ें सीखना जो है वो काफ़ी पसंद रहता है। तो I am genuinely telling you कि मुझे सेशल्स के बारे में जानना है कि वो कहाँ पर है और इसके कैपिटल का नाम बताइए, हो सके तो थोड़ा कल्चर की रिसर्च कीजिएगा। और मैं ये चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कल हमने बात की थी एजम्पशन के बारे में। What is assumption? I am not talking about अंग्रेजी का जो शब्द है वो एजम्पशन नहीं। Assumption Island, does this name ring a bell in your head? क्या पता है एजम्पशन आइलैंड क्या है? आप सर्च कीजिए इसको और ये भी मुझे बताइएगा कि एजम्पशन आइलैंड, सेशल्स और इंडिया का क्या कनेक्शन है। सर्च कीजिए, गूगल कीजिए। ओके, मालदीव्स अकेला एक ऐसा देश है जो एब्सेंट रहा, क्योंकि मालदीव्स में अब जो सरकार आई है that is like a pro China सरकार और एंटी इंडिया सरकार अब वहां पर बनी है, जिसके बारे में भी हमने पहले डिस्कशन की थी। इंडिया जो है वो काफी प्रोएक्टिवली सीएससी को प्रमोट कर रहा है और इंडियन ओशियन में ये सारे देशों के साथ मिलकर हम काम करें और चीजों को आगे बढ़ाते जाए, ये हमारे और इन सारे देशों के हित की बात होगी। 2011 में इसकी स्थापना हुई, श्रीलंका, इंडिया और मालदीव्स ट्राइलेटरल मैरीटाइम सिक्योरिटी से इसकी शुरुआत हुई। फिर 2014 से जो इंडिया और मालदीव्स के बीच में इश्यूज चलने लगे तो उस समय पर ये फिर ब्रेक लग गई इसमें, राइट। 2020 में फिर से इसको रिवाइव किया गया, इसको एक्सपांड किया गया, राइट। मॉरिशस, सेशल्स और सेशल्स और ये बांग्लादेश जो है ये फिर इसमें एड ऑन हुए हैं। As you know they are observer observer states, लेकिन चीज़ें जो है वो धीरे धीरे स्प्रेड होने लगी। अब पहले से ही इंडिया जो है वो एक ट्रेडिशनल पावर यहाँ है, पावर रहा है यहाँ पर, और भारत जो है वो सीएससी के माध्यम से अपनी लीडरशिप को और मजबूत करना चाहता है और सिक्योरिटी आर्किटेक्चर को भी और ज़्यादा मजबूत करना चाहता है। अब चाइना जो है वो बीआरआई के माध्यम से ये अलग अलग देशों में घुसपैठ करने की कोशिश कर रहा है, राइट, कॉलोनाइज करने की कोशिश कर रहा है इन सारे देशों को, एज you know. और ये जो आइलैंड नेशन है ये छोटे छोटे देश हैं, तो उनके पास वो कैपेसिटी नहीं है कि वो इतने बड़े समंदर जो हैं तो उसकी अकेले रक्षा कर सके, लेकिन as a team yes we can do that thing. तो भारत जो है वो इनको मोटिवेट कर रहा है, भारत इनको डिफेंस में मदद कर रहा है, सिक्योरिटी रिलेटेड कैपेसिटी बिल्डिंग में मदद कर रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात हो, इक्विपमेंट प्रोवाइड करने की बात हो, तो ये सारी चीज़ों में भारत जो है वो उनके साथ खड़ा हुआ है। लेकिन अब ये देश जो है चाइना, ये यहां पर अलग अलग देशों के साथ जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज करने लगा है। हम्बनटोटा, जिबूटी जैसी जगह जो है तो यहां पर चाइना ने अपना बेस बना लिया है, right. So this is the thing. तो वी नीड टू काउंटर ये चाइना का इन्फ्लुएंस जो यहां पर बढ़ रहा है, तो इसको काउंटर करने की जरूरत हमें है ही, पड़ेगी ही, और कर भी रहे हैं हम। तो दिस इज द रीजन कि सीएससी जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। सीएससी के पांच फोकस पिलर्स की बात करें तो maritime security and safety, countering terrorism and radicalisation, tracking, sorry trafficking and transnational crime, cyber security and protecting critical infrastructure and humanitarian assistance and disaster relief. ये कुछ ऐसे पांच पिलर्स है जिस पर ये सीएससी जो है वो बना है। और ट्वेंटी ट्वेंटी वन से सीएससी ने जो टेररिज्म और टेरर फाइनेंसिंग के साथ जुड़ी हुई चीजें हैं, ऐसे केसेस है, तो इनका इन्वेस्टिगेशन किया है, नारकोटिक्स ट्रैफिकिंग को काउंटर किया है, cyber crime security, marine pollution, maritime law, coastal security, ये सारी चीजों पर सीएससी ने काम किया है, राइट। ट्वेंटी ट्वेंटी टू में पहली बार ऐसा हुआ, फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि ये जो कॉन्फ्रेंस है तो इसमें ओशियनोग्राफर्स को ऐड किया गया, हाइड्रोग्राफर्स को ऐड किया गया, और सिक्योरिटी जो कोस्टल सिक्योरिटी है तो इसकी भी कॉन्फ्रेंस जो है वो कंडक्ट करवाई गई। एनएसए की रेगुलर मीटिंग्स होती हैं, डेप्यूटी एनएसए की मीटिंग होती है, और इसी के साथ counter terrorism, police, law enforcement, cyber security, ये सारे क्षेत्रों में भी, ये सारे अलग अलग सेक्टर्स में भी कैपेसिटी बिल्डिंग का काम जो है वो कोलैबोरेशन से सीएससी में किया जाता है। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव सीएससी, तो ये चीज जो है वो याद रखिएगा। We have this one another opportunity, easy to understand है, right. Wrestling Federation of India needs a complete overhaul, इसको कंप्लीटली रीडिजाइन रीबूट करने की जरूरत है। तो यूनियन स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने जो नई elected wrestling federation of India की बॉडी थी तो इसको सस्पेंड कर दिया। बहुत अच्छा डिसीजन लिया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने। जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, आज से एक साल पहले की बात है, जब ओलंपिक मेडलिस्ट साक्षी मलिक, बजरंग पुनिया और हमारी world champion medallist Vinesh Phogat जो हैं, तो ये कुछ हमारे ऐसे सितारे हैं जिन्होंने मिलकर कंप्लेंट की थी बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ कि उन्होंने सेक्सुअल हरासमेंट किया है बहुत सारे महिला प्लेयर्स का। उसके इसके बारे में आप काफ़ी अच्छी तरीके से जानते हैं कि भाई उनको मीन्स वो उत्तर प्रदेश के हैं, काफ़ी पावरफुल हैं, इलेक्शन में एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले करते हैं, दिग्गज हैं, दबंग टाइप हैं, राइट, काफ़ी बड़ा बाहुबली टाइप है, काफ़ी होल्ड रहता है उनका, तो he is a very powerful person Brij Bhushan Sharan Singh. तो इनको हटाया नहीं गया। फिर जो हमारी नई पार्लियामेंट का उद्घाटन हो रहा था तो उसमें भी वो दिखे, राइट, मोदी साहब के साथ जो कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स थे तो उनमें वो भी थे, और एक तरफ इनके ऊपर इतने बड़े इल्जाम थे। फिर फाइनली अमित शाह साहब और ये जो हमारे स्पोर्ट्स के प्लेयर्स हैं तो उनके बीच में एक मुलाकात हुई, बातचीत हुई, स्पोर्ट्स मिनिस्टर आई थिंक उनको मिले और उसके बाद फिर होम मिनिस्टर के साथ मुलाकात हुई और एश्योरिटी दी थी। और बाहर निकलकर ये सारे जो हमारे प्लेयर्स हैं उन्होंने ये भी कहा था कि भाई होम मिनिस्टर साहब ने एश्योरिटी दी है कि आपको न्याय मिलेगा, आपके साथ मीन्स जो राइट प्रोसेस है जो भी है उसको फॉलो किया जाएगा, आप निश्चिंत रहिए। तो ये सारी चीज़ें हुई थी उस समय पर। अभी कुछ दिनों पहले लास्ट थर्सडे की बात है कि ये खबर आई कि संजय सिंह जो लॉन्ग टर्म लॉयलिस्ट है बृजभूषण सिंह के, तो उनके लॉयलिस्ट, आप समझ लीजिए उनका ही एक आदमी जो है वो फिर नया प्रेसिडेंट बनता है। तो इसमें तो कोई फर्क नहीं हुआ, मीन्स इट्स लाइक कि आप एमएलए नहीं बन सकते तो आपने अपनी बीवी को एमएलए बना दिया। एमएलए तो आप ही है ना डिफेक्टो, सारी चीजें मीन्स नाम आपकी बीवी का है लेकिन काम तो आपके ही हो रहे हैं। सो यहां पर ऐसी चीज हुई और ऐसी भी तस्वीर आई संजय सिंह की कि बृजभूषण साहब को बहुत सारी फूलों की मालाएं पहनाई हुई हैं और वो साइड में खड़े हुए हैं। तो ये सारी चीजें जो हैं वो होने लगी थी। ये कहा जाता था कि ये डब्ल्यूएफआई की ऑफिस जो है वो अब बृजभूषण के घर से ऑपरेट होती है। तो और दोनों जो है ये विक्ट्री साइन को लेकर चल रहे थे एंड थिंग्स लाइक दैट। तो ये सारी चीज़ों को लेकर फिर साक्षी जो है उन्होंने रेसलिंग को अलविदा कह दिया, कह दिया कि भाई मैं अपना रिटायरमेंट जो है वो अनाउंस कर रही हूँ। विनेश ने ये कहा कि भाई is very broken by hearing this thing. और बजरंग जो है उन्होंने ये भी कहा कि भाई अपना पद्म श्री का जो अवार्ड है वो वापस दे देंगे प्रोटेस्ट में कि भाई नहीं चाहिए ऐसे अवार्ड्स। फाइनली सरकार ने ये जो कमेटी हमने देखी ना, इस कमेटी को हटा दिया। तो दिस इज नंबर वन, एक कंट्रोवर्सी। दूसरी चीज जो थी वो ये थी कि प्रेमचंद लोचाब है, ये सेक्रेटरी जनरल है, राइट, ऑफ डब्ल्यूएफआई। अब ये सेक्रेटरी जनरल जो है तो उनकी भी ये कंप्लेंट रहती थी कि भाई उनको कंसल्ट नहीं किया जाता, राइट, डिसीजन मेकिंग जो है वो फटाफट लिए जाते हैं, के साथ कोई डिस्कशन नहीं होती है। तो ये भी एक चीज है। और लोचाब साहब जो है तो उनके बारे में कहा जाता है he is not part of Brij Bhushan gang, वो बृजभूषण की टीम के मेंबर नहीं है। तो ऐसे दो डब्ल्यूएफआई ऑफिस बेयरर्स जो हैं तो उनमें से एक है लोचाब। तो लोचाब जो है वो आप समझ लीजिए कि मीन्स वो बृजभूषण साहब के साथ नहीं है। दिस इटसेल्फ इंडिकेट्स कि वो, I am not saying कि उनके खिलाफ है, लेकिन उनकी विचारधारा से बहुत ही अलग होंगे, तभी जाकर इनका नाम अलग से आ रहा है, समझ रहे हैं आप। सो ये कुछ रीजंस बताए सरकार ने कि इनको, इनके ये जो नई टीम बनी थी या राइट, ये डब्ल्यूएफआई की नई जो ये कमेटी बनी थी तो प्रेसिडेंट एंड थिंग्स, तो इनको हटाया जा रहा है, इसको सस्पेंड किया जा रहा है। तो अच्छा डिसीजन दिया है। अब इसको एक नए तरीके से क्लीन स्लेट से इसको स्टार्ट किया जा सकता है, राइट, इसको कंप्लीटली रिबूट किया जा सकता है। And we have to make sure कि महिलाएं जो हैं हमारे देश की, हमारी बेटियां, हमारी बहनें, हमारी बहुएं जो स्पोर्ट्स में बहुत ही अच्छी हैं, तो वो टॉप लेवल तक पहुंचे और वहां तक पहुंचने के लिए उनको परिवार का, समाज का, अथॉरिटीज का सपोर्ट मिले, रिस्पेक्ट मिले, उनकी डिग्निटी जो है उनको और हम आगे बढ़ाए, ऊपर ले जाए, राइट। और कहीं पर भी किसी भी जगह पर उनके साथ किसी भी प्रकार का मिसबिहेवियर, राइट, ऐसा ना हो, कोई भी चीज ऐसी ना हो, उनको सेक्सुअली हरास करने के बारे में कोई सोच भी ना सके, ऐसी सिस्टम जो है वो हमें क्रिएट करने की जरूरत है। And we can do it, right. तो अब सरकार के पास एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, तो फिर से इसको स्क्रैच से जो है वो स्टार्ट किया जा सकता है, राइट। Now we have securing Naya Kashmir, hold impartial investigation into civilian deaths in Kashmir, it will help army the most. अभी एलिगेशन ये आया है कि आर्मी की कस्टडी में तीन लोग थे और तीनों की मृत्यु हो चुकी है।
टेररिज्म के बैकर्स जो हैं वो तो इसका बहुत एडवांटेज उठाएंगे और we have to be extra careful, क्योंकि सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं अगर उनसे एक भी गलती होगी तो फिर लोग जो हैं बहुत सारे जो विरोधी हैं, जो देश के विरोधी हैं, तो वे वे हमारे ऊपर चढ़ जाएंगे हमारे देश पर कि देखिए हमारे देश के मीन्स वो कहेंगे कि भाई लोगों को इंडियन आर्मी मार रही है, ब्रूटालिटी कर रही है, ये वो एक्सेट्रा। तो ऐसा ना हो, इसके लिए we have to be very very careful. अब इंडियन आर्मी सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं उनकी भी सिचुएशन आप देखिए, they are working in difficult to impossible condition. एक तो स्लीपर सेल को आइडेंटिफाई करना है, फिर हॉस्टाइल एनवायरनमेंट में लोगों के साथ कैसे काम किया जा सके, तो ऐसे हाई प्रेशर डेंजरस एरियाज में लैप्सेस इन जजमेंट और एरर्स का होना जो है इट इज पॉसिबल. ऐसा नहीं है बहुत सारी एरर्स होती हैं, राइट सिस्टम से एरर का रेशियो जो है उसको कम किया जा सकता है, ना के बराबर हमें इसको ले जा सकते हैं। सिग्मा सिक्स तक पहुंचने का एक विजन जो है वो हमारा होना चाहिए। सिग्मा सिक्स का मतलब ये होता है कि आपके ऑपरेशंस में फेलियर ना हो। तो try to do that thing as much as you can by creating right systems, designing right system and implementing the right system. लेकिन we can not afford mistakes. Mistakes अगर होगी तो लोग कहेंगे कि भाई पोस्ट 370 एरा जो है ये तो बहुत ही डेंजरस होगा, यहाँ तो आर्मी कभी कभी किसी को मार देगी, तो ऐसी हवा फैलाई जाएगी। और जेन्युइनली अगर हम चाहते हैं कि ये रेडिकल सिचुएशन, रेडिकलाइजेशन जो है वो हमारे देश से चला जाए, और ख़ास करके ये वाले रीजन में, कश्मीर वाले रीजन में, तो उसके लिए हमें लोगों का सपोर्ट चाहिए, right. The biggest shield against terror is the people of Kashmir themselves. जब उनका सपोर्ट मिलेगा, जब उनका कॉन्फिडेंस हम जीत पाएंगे एज ए नेशन, तो फिर टेररिज्म और ये सारी चीज़ें जो हैं वो धीरे धीरे करके खत्म हो जाएगी। ये विचारधारा है, राइट। इस विचारधारा को मानने के लिए आपको सदविचार चाहिए, इसको मानने के लिए आपको ह्यूमैनिटी चाहिए। तो that's what we need to do. Jammu and Kashmir administration ने कॉम्पनसेशन भी अनाउंस किया है, जो फैमिली मेंबर्स हैं तो उनको जॉब्स भी ऑफर की है, राइट। अब इस पर एक इम्पार्शियल और एक बहुत ही स्पीडी इन्वेस्टिगेशन जो है वो होनी ही चाहिए, ताकि पता चले कि कहां पर चूक हो गई थी और एक लेसन भी क्रिएट किया जाए कि भाई ऐसी चूक जो है वो फ्यूचर में हमसे ना हो। So that's basically everything in today's discussion difference. Limitless leadership का कोर्स अवेलेबल है, it's available on Study Glows mobile app. तो इसको अगर परचेज नहीं किया है तो आज ही परचेज कर लीजिएगा। ये मेरे द्वारा ही इसको डिजाइन किया गया है। आई एम ईगरली वेटिंग कि अभी मुझे स्लॉट मिले तो I will launch lecture number six. फिर जल्द ही हम लेक्चर नंबर सेवन और लेक्चर नंबर एट जो है इसका लॉन्च करेंगे, राइट। अभी तक एक से लेकर पांच लेक्चर्स जो है वो अवेलेबल हैं। इसमें से दो लेक्चर्स जो हैं वो हमने सभी के लिए ओपन रखे हैं। अब टेंथ लेक्चर जो है शायद हम ओपन रखें सभी के लिए, ताकि लोगों को पता चले कि ये कोर्स जो है वो कैसा है, क्या क्या चीज़ें आपको इसमें सीखने को मिल सकती है। बाकी क्या आप समझ लीजिए ना कि ट्वेंटी लेक्चर्स जो है तो उसमें से सिक्सटीन लेक्चर्स जो हैं वो उन्हीं के लिए हैं जिन्होंने कोर्स को अवेल किया है। तो आप सब रेगुलरली एक लंबे समय से मुझे सुनते आए हैं, मेरे वीडियोस देखते आए हैं, तो you know the quality that I provide. तो आज भी अगर आपने अवेल नहीं किया है, अवेल कर लीजिए। इसकी प्राइस जो है वो भी बहुत ही रीजनेबल है, right, somewhere around थ्री हंड्रेड में आपको ये कोर्स जो है वो मिल जाएगा। अभी फोर्टी परसेंट डिस्काउंट है और एक टेन परसेंट और इसमें ऐड किया गया है, ऐसा कुछ है अभी चल रहा है, आप देख लीजिएगा इसको। सारी इन्फॉर्मेशन आपको स्टडी ग्लोज पर मिल जाएगी। मीन्स आप परिवार जैसे हैं तो आपको मैं कह सकता हूं कि देख लीजिएगा, राइट। तो that's the thing. So merry Christmas again, enjoy your Christmas holidays if you have any. मेरी तो आपको पता है क्रिसमस हॉलीडेज कैसी होती है, आपके साथ ही uh, बातचीत होती है, आपके साथ ही डिस्कशंस होती है, नॉलेज शेयरिंग होती है, आपके कमेंट्स पढ़ लेता हूँ तो मज़ा आ जाता है और क्रिसमस सेलिब्रेट हो जाती है। Same thing goes with Eid, same thing goes with Diwali. हाँ, दिवाली के टाइम पर थोड़ा बहुत थोड़ा ट्रैवलिंग व्रैवलिंग होता है, ये वहाँ गए वहाँ गए, कुछ थोड़ा बहुत रहता है, लेकिन बाकी ज़्यादातर त्यौहार जो है वो मेरे ऐसे ही जाते हैं। नवरात्रि के टाइम पर, अब नेक्स्ट नवरात्रि जो होगी तो नेक्स्ट नवरात्रि में तो मैं वेकेशन डेफिनेटली रखने वाला हूँ, right. I am going to learn how to play dandiya, right. इस बार मैं पहली बार गया देखने के लिए, मैं पहली बार इन द सेंस के जो टीवी पर देखा है, वैसे जो गरबी कहते हैं उसको, तो आप अगर जा रहे हैं तो छोटी छोटी जो बेटियां होती है, राइट, पाँच साल दस साल उससे भी छोटी, तो उनकी होती हैं वो चौक चौराहा जो होता है, राइट, तो उसमें होती है कुछ कुछ जगहों पर, तो आई वॉच दैट. लेकिन जो जहाँ पर हम जा सकते हैं, राइट, एडल्ट जा सकते हैं, तो वहाँ पर आई मैं, मैं पहली बार गया एंड बहुत मज़ा आया। मीन्स टीवी पर देखा था लेकिन कभी पता नहीं था कि वहाँ का एनवायरनमेंट ऐसा होता है। It's like a solid thing. तो अब जो नेक्स्ट आएगी उससे पहले तो मैं सारी ट्रेनिंग व्रेनिंग ले लूँगा और I am going to rock. <laughs> तो ये प्लान है। थर्टी फर्स्ट का भी कोई ऐसा खास प्लान नहीं है, uh, अगर होगा कुछ बनेगा तो I will let you know. अगर कहीं पर जाएंगे दोस्त के साथ then I will let you know, वरना तो बस एंजॉय करते रहेंगे। And Christmas is a very special day for so many people on this planet earth, और दिस रिमाइंड्स अस, राइट, कि अगर कुछ बनना है तो जीसस बनना है, राइट। समझ रहे हैं ना आप कि अगर कुछ बनना है तो कृष्ण बनिए, कुछ बनना है तो मोहम्मद बनिए। ये ओशो बहुत ही अच्छी तरीके से कहते थे कि don't become a Hindu, become Krishna, don't become Christian, become Jesus. तो ये उनकी एक अलग तरह की बातें हुआ करती थी और काफ़ी डीप इनका इसका इस चीज़ का मतलब भी होता है। आप सोचिएगा इसके बारे में। I am just sharing few thoughts, right, आज त्यौहार है इसलिए। So right, that's basically everything from my side. Thank you very much for your unconditional love and support. May God bless us all. Merry Christmas. Jai Hind.